अंगल मैंने सुना है कि जो आपकी लस्टी है वो वर्ल्ड वाइड फेमस है और मतलब इंतने पुराणे टाइम के साथ होने बहुत दूर-दूर से लोग आते हैं तो कहा कहा से आते हैं लोग इंपरी बताएंगे पूरी दुनिया से और मैंने सुना है कि आपकी शोग के पोश्टर में लगे थे और बुक्स में नाम भी आया था उसके बारे में बताएंगे कुछ लॉनली प्लेनेट पे और जित्ती भी गाइड बुक्स में इसी वाच्छा कि सब के अंदर नाम है आप गूबल पर बनवाते हमारी जैपूर की वर्डवाइड फेमस लस्टी तो अब बढ़िया तो भी आज हमें क्या बना के खिला रहे और क्या हमें पिला रहे हमारे पास धाली एक यह आईटम में लस्टी तो भी आपकी लस्टी एक एवल जैपूर में पूरी वर्डवाइड फेमस है तो इसके बार में कुछ बताएंगे हमें मैं तो क्या बताऊंगा हमें अब क्या खुड पीजे और जिसाइड करकर बताईये की सही है कि करत ने सुना कि आपकी जो जनरेशन है वह फोर्ट जनरेशन है और अंकल जी मतलब प्रड़ जनरेशन अग्रेशन तो कितने साल हो चुके हैं मतलब शोपको ड़ूर मुस्स टीन गरत बूर मुस्तिन श वह तब जो विख्टी थी बहुत ही बता सकते हैं मैं तो आज ही का बता सकता हूं कि तो अंकल जी तब कितने अमांट की बिख्ती थी और आज कितने वाउंड की बिक्ते दिए बेची चोटी लस्य 25 पैसे की बड़ी 50 पैसे की और आज क्या रेट अब है चालेश रुपए और चालिस रुपे और अस्य रुपे देख बनाते वे अपने लोगों पूरिबाइब राउंड दो यहां पे हमारी लस्सी बनाई जा रही है और यह तुम देशकते यह पूरी पूरी दई है तो अंकल जी यह मतलब घर पर ही जमाई जाती है देख यहीं पर फिक्स नहीं है लूंग। तो यह अराउंड मतलब फिर भी जैसे अंकल जी बता रहे हैं कि फिक्स नहीं है तो जैसे होता है ना कि 10 kg, 20 kg, 100 kg, 200 kg, ऐसे मतलब रशी कितने बिल जाती है 200-200 kg, 200-200 kg, तो इतनी अमाउंट में यहां पर जैसे जमाई जाती है और 200-200 kg जो अंकल बता रहे हैं कि लग्सी यहां पर स्छाल होती है जैसे हैं कि परी टाइमिंग बता दीजिए और आडरस बता दीजिए अगर कोई आना चालता है सुगह साथ से चार वेजे तो तो इन सो बारा लस्टी वाला एमाइडोट जैपोर